तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी। तो दोस्तों आज मैंने gta five में एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक रैंप बनवाया है, जिस रैंप का नाम है फॉरेस्ट रैंप। और गाइस ये देखिए, मैंने यहाँ पे कितने सारे लोगों को इस रैंप को खेलने के लिए बुलाया है।
ओ यार Franklin, ओ यार तूने हमें एक घंटा पहले क्यों बुला लिया, जबकि तू एक घंटा लेट आ रहा है।
अरे सॉरी सॉरी, वो रास्ते में थोड़ा ट्रैफिक मिल गया था। ए Franklin, पर तुम तोड़ के आ रहे हो? अरे Oggy, पहले मैं गाड़ी से ही आ रहा था, फिर काफी देर ट्रैफिक में फंसने के बाद में मैं पैदल पैदल अपने घर गया और ये उड़ने वाली बाइक लेके आया।
ओ यार अच्छा ये बात है।
अरे हाँ जैक।
अरे यार Franklin, जल्दी से रैंप को शुरू करो, मैं बहुत ही ज्यादा बेताब हूँ।
अरे हाँ Franklin भैया, आप जल्दी से रैंप चैलेंज को शुरू कर दीजिए और यह तो बताइए हमें प्राइज में क्या मिलने वाला है।
अरे आज तक का सबसे बड़ा प्राइज मिलने वाला है तुम लोगों को।
अरे Franklin भैया वो क्या है?
अरे तुम्हें मिलने वाले हैं पूरे हजार करोड़ रुपए।
ओ यार क्या बोला तूने, हजार करोड़ रुपए?
अरे यार हाँ, और तुम लोगों को ये हजार करोड़ रुपए ऐसे ही नहीं मिलने वाले। ये रैंप बहुत ज्यादा खतरनाक है। तुम लोगों को पहले अपनी बाइक या फिर कार को लेके यहाँ तक पहुँचना होगा, फिर इन साइंस से बचते हुए तुम्हें इस छोटे से फॉरेस्ट के अंदर एंटर करना है। और ध्यान रहे, ये फॉरेस्ट बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। इस फॉरेस्ट के पेड़ तुम्हें अपने आप में चिपका भी सकते हैं। ए भैया, ये कैसा फॉरेस्ट है? और यार पुलिस की वर्दी शेर कदम, ऐसा फॉरेस्ट तो मैंने कभी नहीं देखा। और दोस्तों फॉरेस्ट को पार करने के बाद तुम लोग यहाँ पे आ जाओगे, फिर तुम्हें यहाँ पे बहुत सारे बॉक्सेस मिलेंगे। इनमें से किसी एक बॉक्स में से निकलने का रास्ता है, तुम लोगों को उस बॉक्स को ढूंढना है, फिर तुम्हें आगे बढ़ते जाना है।
ओ यार Franklin, जितना तू इसको खतरनाक बता रहा था ये रैंप उतना भी खतरनाक नहीं है।
अरे जैक, वो तो देखा जाएगा। तो तुम लोगों को यहाँ पे आने के बाद इन लकड़ियों से अपनी बाइक या फिर कार को लेके जाना है और यहाँ पे जंप लगानी है। जंप लगाने के बाद तुम लोगों को आगे एक फॉरेस्ट मिलेगा और इस फॉरेस्ट में से निकलना सच में बहुत ज्यादा मुश्किल है। और अगर तुम लोगों ने इस फॉरेस्ट को भी पार कर लिया तो तुम्हें मिलेंगे पूरे एक हजार करोड़।
ओ यार वाह, सुनने में भी कितना अच्छा लगता है, एक हजार करोड़। अभी तो मैं ही जीतूंगा।
अरे हाँ जैक, देखते हैं देखते हैं। तो मुझे ये बताओ कि सबसे पहले यहाँ पे कौन जाएगा?
अरे यार मैं हूँ वेनम।
अरे यार हाँ, और मैं हूँ हल्क, हम दोनों जाएंगे सबसे पहले। ये देखो हमारी गाड़ी।
अरे हल्क, ये तुम कैसी गाड़ी चूज कर रहे हो?
अरे यार मुझे यही पसंद है, क्यों वेनम?
अरे यार हाँ, मुझे और हल्क को यही गाड़ी पसंद है।
अरे तुम्हारी मर्जी। दोस्तों ये दोनों इतने खट्टे कट्टे हैं, फिर भी गाइस ये एकदम बच्चे जैसी गाड़ी को ही क्यों सिलेक्ट करते हैं। ऐसे ही गाइस वेनम पूल, वेनम पूल भी हमेशा स्कूटर को ही सिलेक्ट करता है।
अरे यार मैं दोबारा से स्कूटर को ही सिलेक्ट करने वाला हूँ।
अरे गाइस देखा, ये गाइस जितने भी हट्टे कट्टे लोग हैं हमेशा छोटी गाड़ियों को ही क्यों सिलेक्ट करते हैं।
अरे यार Franklin, ये तुम्हें कहाँ से छोटी गाड़ी लग रही है?
अरे वेनम, हर एंगल से ये तुम्हारे हिसाब से बहुत ही ज्यादा छोटी गाड़ी है। दोस्तों ये देखो, दोनों गाड़ी के अंदर सही से फिट भी नहीं हो पा रहे हैं, फिर भी गाइस इनको यही गाड़ी चाहिए।
अरे यार हल्क, तुम कर सकते हो।
अरे यार हाँ मुझे पता है। अरे यार ये क्या हो रहा है? अरे यार ये गाड़ी कहाँ पर उड़ के जा रही है?
गाइस ये दोनों तो गए काम से।
अरे यार ऐसे कैसे चले जाएंगे, हम अभी भी रैंप चैलेंज कर सकते हैं।
अरे तुम लोग रैंप से नीचे उतर गए, अब कैसे करोगे रैंप चैलेंज?
अरे यार हल्क, तुमको तो गाड़ी चलानी नहीं आती है।
अरे यार वेनम, तुम्हारे साथ में तो बहुत ज्यादा बुरा हुआ, इससे अच्छा तो तुम मेरे साथ स्कूटर पे चलते।
अरे यार हाँ वेनम पूल, मुझे तुम्हारे साथ में चलना ही नहीं चाहिए था।
ओ यार दोस्तों, तो अभी हम लोग जाने वाले हैं, क्यों मुन्ना?
हे भैया हाँ, और हमने गाड़ी भी बहुत ज्यादा बढ़िया चूज की है।
ओ यार हाँ, अभी मुन्ना तो ठीक से चलाना।
हे भैया मैं कैसे चलाऊं, गाड़ी तो आप चला रहे हो ना।
ओ यार मुन्ना मैं तो भूल गया था। हे हे।
अरे गाइस ये जैक कैसी बातें कर रहा है? गाइस गाड़ी खुद चला रहा है और गाइस खुद को ही नहीं पता कि वो गाड़ी चला रहा है।
ओ यार Franklin मैं मजाक कर रहा था। ओ यार तुम लोग मजाक को भी नहीं समझते हो। ओए तो मुन्ना, ओए अभी तू तैयार है क्या?
हे भैया हाँ, मैं तो एकदम तैयार हूँ।
ओ यार तो फिर ठीक है। ओ यार दोस्तों यहाँ पे मुझे जंप लगानी पड़ेगी और ये देखो मैंने यहाँ पे जंप भी लगा दी। अभी मुझे यहाँ पे मेंटेन करना पड़ेगा।
अरे क्या मेंटेन करना पड़ेगा?
ओ यार मतलब चलना मेंटेन करना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे बिल्कुल रुका तो मैं बिल्कुल नीचे चला जाऊंगा।
अरे यार हाँ जैक, वो बात तो है। तो दोस्तों यहाँ पे Oggy और जैक आगे बढ़ते जा रहे हैं और गाइस नीचे भी चले गए।
ओ यार ये कैसा हो गया? ओ यार दोस्तों, ओ यार मेरा सर फूट गया।
ए भैया आपकी वजह से मेरा भी सर फूट गया।
ओ यार ये गाड़ी खराब है। आ Franklin तो कैसी गाड़ी लेके आया है?
अरे गाइस खुद यहाँ पे रैंप को हार गए और गाइस दोष दे रहे हैं गाड़ी को। अरे यार तुम उनको छोड़ो, अभी यहाँ पे मैं और Kicko जाएंगे और इस रैंप को मैं और Kicko तो बड़ी आसानी से जीत जाएंगे, क्योंकि पुलिस की वर्दी शेर का दम, नाम है मेरा Littlesingam.
अरे यार हाँ हाँ हमको पता है, अभी जल्दी से गाड़ी को मेरे पास में लेके आओ।
अरे यार लो ये मैं ले आया।
अरे यार ये क्या, तुमने तो मुझे उड़ा दिया।
अरे दोस्तों ये क्या, यहाँ पे Littlesingam ने तो अभी अभी Kicko को गिराई दिया था।
अरे यार इस Littlesingam को तो मैं रैंप कंप्लीट होने के बाद में बताऊंगा। अभी तुम जल्दी से रैंप चैलेंज करो Littlesingam.
और यार मैं वही कर रहा हूँ, यहाँ पे मुझे बहुत ज्यादा खतरनाक वाली जंप लगानी होगी ताकि मैं यहाँ पे आराम से अपनी गाड़ी को आगे ले जा सकूँ।
अरे यार तुम कर तो लोगे ना?
अरे गाइस मुझे नहीं लगता, गाइस Oggy और जैक भी इस वाले टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाए थे। और गाइस ये देखिए यहाँ पे Littlesingam और Kicko भी फेल हो गए। और यार पुलिस की वर्दी शेर कदम, हम एक और बार ट्राई करेंगे। अरे क्या एक और बार क्यों? और यार Oggy और जैक ने भी तो किया था।
ओ यार मैंने कब किया?
अरे हाँ गाइस जैक ने भी किया था, पर गाइस ये लास्ट बार है जब मैं किसी बंदे को दो दो बार ट्राई करने के लिए दे रहा हूँ। और यार ठीक है।
अरे यार मुझे भी चाहिए दो बार ट्राई करने के लिए।
अरे हल्क तुम चुप रहो।
अरे यार ये चीटिंग है।
अरे तुम लोग काफी ज्यादा आगे जाके हारे थे।
अरे यार अच्छा।
अरे यार हाँ, और यार तो ये देखो मैंने यहाँ पे जंप लगा दी है और हम इस वाले रैंप पे भी आ गए हैं।
अरे यार आराम से ले जाना।
और यार तुम पागल हो गए हो क्या, यहाँ पे आराम से नहीं तेज लेके जाना है। अभी ये क्या हो रहा है गाड़ी के साथ में, ये तो नीचे आ रही है। और यार दोस्तों मुझे नहीं लगता मैं इसको पार कर पाऊंगा। और यार ये क्या हो रहा है? और यार पुलिस की वर्दी शेर कदम, नाम है मेरा Littlesingam, मुझे यहाँ पे कुछ भी करके बचाना होगा अपनी गाड़ी को।
अरे यार ये क्या कर रहे हो Littlesingam तुम?
और यार मैं कुछ नहीं कर रहा, यहाँ पर जो कर रही है वो गाड़ी कर रही है। अरे दोस्तों पता नहीं ये लोग क्या करके मानेंगे। अरे गाइस ये क्या, यहाँ पे ये लोग लैंड कर गए। और यार हाँ, क्योंकि पुलिस की वर्दी शेर कदम, नाम है मेरा Littlesingam. अरे Littlesingam, मैं तुमसे हाथ जोड़ के बोलता हूँ, बार बार ये घिसा पिटा डायलॉग मत मारा करो, हम लोगों के कान पक चुके हैं ये सुनते सुनते।
अरे यार हाँ, मैं तो उसके बगल में ही बैठ के इसका डायलॉग सुन रहा हूँ कब से।
और यार ये क्या हो रहा है? और यार मैं तो यहाँ पे गिर रहा हूँ।
अरे यार ये क्या, मैं तो यहाँ पे मुंह के बल गिरा हूँ।
अरे यार अच्छा, कहाँ हो Kicko तुम?
अरे यार ये रहा मैं।
अरे यार दोस्तों, हमारी गाड़ी भी पलट गई।
अरे यार तो Franklin अभी मैं और चूचू जाएंगे।
अरे अच्छा ठीक है ठीक है।
अरे यार हम लेंगे रेसिंग कार।
अरे ग्रैनी तू रेसिंग कार ले रही है का?
अरे यार हाँ चूचू, अब जल्दी से आके बैठ जाओ।
अरे दोस्तों ग्रैनी पे मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं है।
अरे यार Franklin तुमने क्या बोला?
अरे यार कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं तो बोल रहा था तुम जल्दी से रैम चैलेंज करो।
अरे यार ठीक है ठीक है, तो चूचू बताओ रेडी हो ना तुम?
अरे हाँ ग्रैनी, मैं तो एकदम रेडी हूँ, तू जल्दी से जंप लगा दे।
अरे यार ठीक है चूचू चार्ल्स, तो यहाँ देखो मैंने यहाँ पे जंप लगा दी और मैं यहाँ पे लैंड भी हो गई। अभी यहाँ देखो इस गाड़ी की स्पीड की मदद से मैं इस वाले रैंप को आराम से कर लूंगी।
अरे ग्रैनी बा, तू तो एकदम प्रोफेशनल ड्राइवर है।
अरे यार वो तो मैं हूँ ही, अभी देखो यहाँ पे लैंड भी करती हूँ।
अरे दोस्तों वाह, यहाँ पे ग्रैनी पहली ऐसी ड्राइवर है जो कि यहाँ पे लैंड कर पाई है।
वो यार मैं भी लैंड कर लेता, वो तो इस मुन्ना की वजह से नहीं कर पाया।
हे भैया मैंने क्या किया? अरे जैक, कभी तुम मुन्ना पे दोष डालते हो, कभी गाड़ी पे दोष डालते हो, आखिर कहना क्या चाहते हो तुम?
ओ यार मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, सब गलती मुन्ना की और गाड़ी की है।
हे भैया मैंने तो कुछ किया ही नहीं।
ओ यार यही तो बात है, तूने कुछ क्यों नहीं किया, खाली क्यों बैठा रहा तो? ओ अगर तू कुछ करता तो आज हम दस करोड़ रुपए जीत जाते।
अरे दस करोड़ रुपए नहीं, हजार करोड़ रुपए।
ओ यार हाँ हजार करोड़ रुपए। ओ यार Franklin बार बार याद मत दिला मुझे, बहुत ही ज्यादा दुख होता है।
अरे यार अभी तो ग्रैनी और चूचू चार्ल्स जीतेंगे वो हजार करोड़ रुपए।
ओ यार ग्रैनी ये क्या हो गया? ओए तू तो फंस गई लगता है।
अरे यार ये क्या हो गया हमारे साथ में? अरे चूचू यहाँ से निकले कहते हैं। अरे यार हमारी गाड़ी तो फंस गई।
अरे ग्रैनी तेने जेका कर दो।
अरे यार ये गाड़ी खराब है।
अरे यार Franklin, इन लोगों की गाड़ियां खराब निकल रही हैं, पर अगर मेरा स्कूटर खराब निकला तो मैं तुमको नहीं छोड़ूंगा। अरे यहाँ पे किसी की गाड़ी खराब नहीं है, ये लोग बस अपनी गलती को छुपाने के लिए ऐसा बोल रहे हैं।
अरे अच्छा ऐसी बात है तो फिर ठीक है।
अरे यार लिटिल हल्क, आज तक तुम कभी मेरे साथ में स्कूटर पर नहीं बैठे हो, आज मैं तुम्हें दिखाऊंगा स्कूटर की असली पावर।
अरे यार मुझे तो अभी भी शक है, क्या यह स्कूटर रैंप को पार कर भी पाएगा कि नहीं?
अरे यार अच्छा, तो अभी तुम्हारे शक दूर करता हूँ। अरे दोस्तों ये क्या, ये लोग तो रैंप के ऊपर ही चढ़ गए। अरे यार हाँ, ऐसे रैंप को करना बहुत ज्यादा आसान है। अरे दोस्तों सच में वेनम पूल से अच्छा स्कूटर कोई नहीं चलाता। अरे यार Franklin ये बात तो तुमने एकदम सच बोली।
अरे अरे यार ये क्या हो गया?
अरे यार ये तो मुझे भी नहीं पता। और यार Franklin तुमने मुझे खराब स्कूटर दे दिया। अरे वो एकदम ठीक है। अरे यार हाँ हाँ ये तो एकदम ठीक है। पता नहीं दोस्तों कैसे ये जमीन में घुस गया था,
अरे यार अभी जल्दी से मेरे पास में आओ।
और यार लो मैं आ गया, अभी जल्दी से बैठो।
अरे हाँ बैठता हूँ बैठता हूँ, पर मुझे डर लग रहा है।
अरे यार डर लग रहा है तो मेरे साथ में आए ही क्यों?
अरे ठीक है ठीक है कोई बात नहीं। अरे दोस्तों लो मैं बैठ गया।
अरे दोस्तों क्या ये फॉरेस्ट को पार कर पाएंगे? और यार हम लोग आराम से फॉरेस्ट को पार कर लेंगे क्योंकि हमारे पास में गाड़ी नहीं स्कूटर है, और स्कूटर कहीं से भी आराम से निकल जाता है। अरे दोस्तों इन लोगों ने ये बात तो बिल्कुल ठीक बोली, स्कूटर बहुत ज्यादा छोटा होता है और जो कि कहीं से भी आसानी से निकल सकता है।
ओ यार अच्छा ऐसी बात है क्या? ओ यार तो फिर आगे से मैं भी स्कूटर ही लूंगा हर एक रैम में।
और यार हाँ जैक, स्कूटर बहुत ज्यादा खतरनाक होता है, मैं तो कहूंगा तुम मुझसे सीख लो स्कूटर कैसे चलाते हैं। एक घंटे के सिर्फ दो करोड़ रुपए लूंगा।
ओ यार क्या बोला तूने, एक घंटे के दो करोड़ रुपए?
और यार हाँ, स्कूटर चलाना कोई आसान बात नहीं है और स्कूटर चलाना हर एक किसी को नहीं सिखा सकते। और यार देखा हम लोग यहाँ पे जीत भी गए। अरे तुम लोग कहाँ पे जीते हो? दोस्तों मैं समझ गया, वो एक जादुई फॉरेस्ट है, वो लोग वहाँ पे गोल गोल घूमते जा रहे हैं, पर गाइस उनको ऐसा लग रहा है कि वो यहाँ पे हजार करोड़ रुपए जीत गए। मैंने आपसे पहले ही बोला था कि उस फॉरेस्ट में कुछ भी हो सकता है, इसीलिए गाइस मुझे लगता है वेनमपुल के दिमाग पे और लिटिल हल्क के दिमाग पे कुछ जादू हो गया है, इसीलिए गाइस वो गोल गोल घूमते जा रहे हैं।
अरे Franklin भैया अभी मैं और doraemon जाएंगे और हमारे दिमाग पे तो कोई जादू का असर हो ही नहीं सकता।
अरे यार वो क्यों?
अरे यार क्योंकि मेरे साथ में doraemon है, अगर मेरे दिमाग पे जादू हुआ तो doraemon मुझे गैजेट की मदद से ठीक कर देगा।
अरे doraemon रैम चैलेंजेस के दौरान अपने गैजेट्स का यूज नहीं कर सकता। अरे हाँ Nobita, मैं गैजेट्स का यूज नहीं कर सकता।
अरे doraemon फिर भी कोई बात नहीं, जीतेंगे तो हम ही लोग।
अरे हाँ Nobita देखते हैं। वैसे गाइस Nobita ने पहला वाला रैम तो आराम से पार कर लिया और गाइस ये लोग फॉरेस्ट में एंटर कर रहे हैं। और गाइस अभी देखना यह है क्या ये लोग इस फॉरेस्ट को भी पार कर पाते हैं।
अरे doraemon मुझे वहाँ पे वेनमपुल दिखाई दे रहा है, इसीलिए मैं उसके पास नहीं जाऊंगा, क्या पता उसके पास जादू हो और हमारे ऊपर भी जादू हो जाए।
अरे हाँ Nobita, एकदम संभल संभल के जाना होगा हमको।
अरे यार हाँ doraemon.
अरे गाइस लगता है ये लोग इस वाले फॉरेस्ट को पार कर लेंगे, पर गाइस चिंता मत करिए, आगे एक और फॉरेस्ट है।
अरे यार हम लोग यहाँ पे कौन से वाले रास्ते पे जाए?
अरे Nobita मेरे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है।
doraemon ये वाला रास्ता तो गलत निकल गया doraemon, यहाँ पे से हम नहीं जा सकते doraemon.
अरे Nobita दूसरा रास्ता देखो।
आ रहा ठीक है doraemon, लगता है ये वाला रास्ता होगा। अरे यार हाँ doraemon, doraemon मुझे रोना आ रहा है doraemon, आखिरकार हम वहां से बाहर निकल गए।
अरे गाइस ये Nobita भी ना एक नंबर का रोतलू है। अरे यार Franklin तुमने बिल्कुल ठीक बोला, ये एक नंबर का रोतलू है। अरे गाइस ये तो यहाँ पे गोल गोल घूम रहा है। अरे क्या? अरे Nobita तुम गोल गोल क्यों घूम रहे हो?
doraemon मुझे पता नहीं है doraemon कहाँ पर जाना है doraemon.
अरे Nobita सीधे जाते रहो, हम लोग सही जा रहे हैं। अरे यार हाँ Nobita, बट यहाँ पे तुम्हें अपना बैलेंस बना के रखना पड़ेगा। अगर तुम्हारा बैलेंस जरा भी बिगड़ा तो तुम डायरेक्ट नीचे जाके गिरोगे। अरे हमारा बैलेंस नहीं बिगड़ने वाला। अरे ये क्या हो गया? अरे अभी तो तुम बोल रहे थे तुम्हारा बैलेंस नहीं बिगड़ने वाला,
अरे doraemon, मेरे दो दांत टूट गए doraemon.
दोस्तों तो यहाँ पर Nobita और doraemon भी इस रैंप को पार नहीं कर पाए। जैसा कि गाइस मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था, ये रैंप बहुत ज्यादा खतरनाक है। और गाइस मुझे लगता है इस रैंप को मुझे ही पार करना पड़ेगा। वैसे गाइस मैं भी श्योर नहीं हूँ कि मैं इस रैंप को पार कर भी पाऊंगा कि नहीं, पर गाइस ट्राई करने में क्या जाता है। गाइस मैं भी यहाँ पे वेनम पुल की ट्रिक का इस्तेमाल करूंगा। मैं रैंप के साइड में नहीं, रैंप के ऊपर चलूंगा। पूरे दो हजार साल के बाद गाइस तो पिछली बार तो मैं गिर गया था, पर गाइस इस बार मुझे बैलेंस बना के ही चलना होगा। तो गाइस अभी यहाँ पे बैलेंस बना के मैं आगे बढ़ता रहता हूँ। और गाइस पिछली बार मैं गिर गया था, इससे आप ये मत समझना कि मैं यहाँ पे चीटिंग कर रहा हूँ दोबारा रैंप करके। गाइस मैं यहाँ पे चीटिंग बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि गाइस मैंने पहले भी बंदों को दो दो चांस दिए थे, इसीलिए गाइस मैं भी दोबारा कर रहा हूँ। और गाइस ये देखिए मैंने यहाँ पर अच्छी सी लैंडिंग भी कर ली। और गाइस इंसान से बचना तो बहुत ज्यादा आसान है। और गाइस ये मैं एंटर हो गया फॉरेस्ट में। वैसे गाइस ये फॉरेस्ट काफी ज्यादा खतरनाक है और गाइस इसीलिए मुझे यहाँ पर संभल संभल के जाना होगा। मैं नहीं चाहता कि मेरी हालत भी ग्रैनी और चूचू चार्ल्स जैसी हो जाए। अरे यार हाँ, और मेरे जैसी भी। अरे गाइस वेनमपूल, अरे वेनमपूल तुम कहाँ पे हो? अरे यार मैं यहाँ पे फंसा हूँ। अरे गाइस यहाँ पे तो वेनमपूल कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। गाइस वेनमपूल को मैं बाद में देखूंगा, पहले गाइस मैं रैंप पे फोकस करता हूँ। और गाइस ये देखिए, मुझे पता था गाइस कि यहाँ पे नकली ट्रेन है। और गाइस ये बात किसी ने नोटिस नहीं की सिवाय मेरे। और गाइस मुझे ये भी याद है कि Nobita और doraemon इसी वाले रास्ते से बाहर निकले थे। और गाइस मैं Nobita की तरह यहाँ पे गोल गोल नहीं घूमने वाला, मैं यहाँ पे एकदम सीधा सीधा जाता रहूंगा। और गाइस ये देखिए मेरा बैलेंस भी यहाँ पे एकदम कमाल है। गाइस आपका भाई Franklin यहाँ पे हजार करोड़ रुपए जीतने ही वाला है।
ओ यार Franklin के बच्चे को ज्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा है। आ
हे भैया हाँ, ये Franklin कुछ ज्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा है और इसका ओवर कॉन्फिडेंस ही इसको हराएगा। अरे मैं यहाँ पे ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हो रहा हूँ।
अरे यार Franklin, अगर तुम यहाँ पे जीत जाते हो तो सौ दो सौ करोड़ रुपए मुझे भी दे देना।
अरे मैं तुम्हें क्यों दूंगा। गाइस ये देखिए यहाँ पे एक और फॉरेस्ट है और गाइस मुझे लगता है इस वाले फॉरेस्ट तक सिर्फ मैं ही पहुंचा हूँ।
ओ यार हाँ Franklin, ओ यार ये क्या, ओ यार Franklin तो गिर गया, मतलब कि तू हार गया।
अरे ऐसे कैसे हार गया, मैं अभी भी रैंप पे ही हूँ, मैं रैंप से बाहर थोड़ी ना निकला हूँ।
ओ यार ये बात भी तेरी सही है।
अरे यार Franklin कहीं तुम चीटिंग तो नहीं कर रहे हो? हम सब पार नहीं कर पाए, पर तुम इतना आसानी से यहाँ पे कैसे आ गए? अरे वेनमपूल तुम्हें पता नहीं है क्या Franklin कितना प्रोफेशनल राइडर है? अरे यार अच्छा ऐसी बात है। अरे कैसी क्या, मैं तो दोबारा गिर गया। अरे यार क्या बात के प्रोफेशनल राइडर, तुम तो यहाँ पे बार बार गिर रहे हो। अरे मुझे अब बाइक की जरूरत भी नहीं है। गाइस ये देखिए मैं यहाँ पे पूरे हजार करोड़ रुपए जीत गया। और गाइस आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। और गाइस हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। बाय।